यूटूब चैनल स्रीहरे नम्ह को लाइक, सेर, सब्सक्राइब करें धन्यवाद। कौन वस्तू किस काम के लायक है, कौन व्यक्ति कहां पर मियुक्त किये जाने लायक है, इसके पारखी और विनियोजक्त की कमी के कारण बात बिगड़ती है। कली जुग का अगर सदप्योग करना चाहें, तो श्रीकाग भुसंडी जी दावे के साथ कहते हैं कि कली जुग सम जुग आन नहीं, कली जुग के समान हितकर जुग, भला करने वाला जुग दूसरा है ही नहीं। कली जुग सम जुग आन नहीं, जो नर कर विश्वास, गाय राम गुण गण भिमल की ओल भगवान के दिरमल गुणों का आजान करके भवतर, बिन ही प्रयास, न हड़ी सुखानी पड़ी, न हजार मंतिल और गुण हमन करना पड़ा, मैं घर परिवार छोड़ना पड़ा, नर्सी को साथ दिन में, नामदे को तिन दिन में, मीरा को और धन्ना को एक एक दिन में भगवान का साक्षातकार हो गया, यह कली जुग की विशेष्टा है, स्रीमत भागवत के ग्यारवे स्कंद में एक श्लोक आता है, चारो जुगों का स्वभाव और विशेष्टा वर्णन करते करते, एक श्लोक में तो कहते हैं कि कृता दिशुप प्रजा राजन, कलव इच्छन्ति संभवं, स्क्दि जुग त्रेता द्वापर की प्रजा, तरस्ति एक इक कास, कलि जुग में मेरा जन्म होता, कलव इच्छन्त संभवं कल जुग में मेरा जन्म होता ऐसा तरस्ति और जुग के लोग क्यों बोले कलव खलव भविश्यन्ति नारायन परायना नारायन परायन भगवत परायन भगवान की भक्ती करने वाले लोगों कि संख्या कली जुग में जादे हो गूँ गिना हूँ दस बीस के नाम ये कली जुग में हुए है मानो कली जुगी इतिहासां तरगत वह दिन आया था जब हरी जन की कौन कहे बिम्खोने हरी गुन गाया था श्री रामानन्द कवीर सूर तुलसी का अविर्भाव हुआ श्री तहरिवन्स चंद्र कृत हरी भक्ती का प्रगण प्रभाव हुआ श्री रामानुज शंकराचार्ज में भक्ति हे तुतन धारा था श्री कृष्ण चंद्र ने गौर चंद्र बन बग्ति सुजस विस्पारात श्री समर्थ गुरुरामदास रहदास दिवानी मीराजी मरसी नानक नामदेव ने बग्ति किर्थि कर दीताजी कि यावनी शासनकाल में जहां एक तरव विवन शासकों का दमन चक्र चल रहा था और उनी दिनों में इन संतों की भक्तों की ऐसी बाढ़े आई हिरन कशिपु ने अपने शासनकाल में कहा कि मैं नारहिन का नाम निसान नहीं रहने दूँगा ठाकुर जी ने कहा कि तुम मेरी नाम निसान की जड़ खोदने पर तुला हुआ है और मैं तेरे घरे ही में अपने नाम की जड़ जमा रहा हूं, प्रहलाद को पेदा कर रहा हूं समय परे नर क्या करे, समय समय की बाथ किसी समय के दिन बड़े है और किसी समय की रात कभी दिन बड़ा होने लग जाता है रात छोटी होती है कभी रात बड़ी हो जाती है दिन छोटा होने लग जाता है थोड़ा छोटा बड़ा हो सकते हैं लेकिन दिन को भी हमेशा के लिए कोई खतम कर देना चाहे अत्वा रात को भी हमेशा के लिए कोई समाप्त कर देना चाहे यह संभब नहीं इसी तरह से यह सक्त गुण रजोगुण और तमोगुण तीनोगुण अपना-पना कुछ प्रभाव बढ़ाते रहते हैं और ठाकुर जी जब ज्यादे कोई बढ़ जाता है तो उसको थड़ा घटा करके संतुलन बनाते लिए तो कलिजुग बुरा जुग नहीं है अगर कलिजुग का हम भजन की किरतन की दिशा में उपयोग कर सके तो भगवत प्राप्ती जल्दी होती इसी लिए कलिजुग को प्रभु ने इस्थापित के कर दिया और भगवान सह रहे हैं कलिजु अधर्म को श्री हरेनम ये कल तक उत्तर दिया जा चुका था अब इसके बाद भक्ती महाराणी को बड़ी सांतुना मिली नारद जी के बचनों से और कहा कि महाराज आपके बचनों से मुझे बड़ी सांती मिली आप मेरे सवभग की से यहां पधारे हैं मेरा कष्ट दूर करने के लिए अब मेरे बच्चों का कष्ट दूर करिए तब नारद जी कहते हैं अगले अध्याय में एक अध्याय कल पूरा हो गया था इसमें असी श्लोक हैं महात्म के प्रथम अध्याय में असी श्लोक हैं अब असी श्लोकों की व्याख्या व्याख्या क्या वैसे सामन अर्थ विचार कर चुके हैं अब दूसरा अध्याय प्र अहु चिंता तुरा कथम श्री कृष्ण चरनाम भोजम स्मर दुखं गमिश्यती। बहुत लोग आकर रोते हैं मारा जी बड़े कष्ट में, बड़े दुख में पड़े हुए हैं, बड़े बिपत्ती में पड़े हुए हैं। वो लोग नोट करें इस श्लोक को, इसमें जो सिद्धान्त और मंत्रना नारजी दे रहे हैं, इस पर ध्यान दीजिए। नारजी कह रहे हैं भक्ती महरानी से, और भक्ती महरानी के माध्यम से हम लोगों को भी सला दे रहे हैं। बिथा खेदे से बाले, जर्थ खेद मत करो। दिन में बड़ा आनंद था, रात आ गई तो कौन खेद करता है। और खेद करने से क्या रात अभी चली जाएगी। जितनी बड़ी रात होनी है उतनी तो होगी। बारा बज़े रात को कोई कहें कि महराच जी ये रात बहुत परिशान कर रहे हैं। ये सी किरपा करिये कि इसी समय बारा बज़े रात में सुरजोदय हो जाए, कौन कर देगा, करा देगा। इसलिए इसके लिए खेद करना स्वामी स्री रामसुकदाश जी बताय करते थे कि आई होई परिस्थिती को लेकर के रूना आई होई परिस्थिती को लेकर के खेद मानना और उसे बदलने की कोशिश करना बेकार हम परिष्थिती को बदल नहीं सकते हैं दिन है तो अपनी अवधी तक दिन ही रहेगा रात है तो अपनी सीमा तक रात ही रहेगी बदल नहीं सकते हैं हम परिष्थिती को बदल नहीं सकते हैं प्राप्त परिष्थिती का सदपयोग करके लाव उठा सकते हैं प्रप्त परिस्थिती का कभी कभी असाड सावन में बढ़ियां बरसा नहीं होई तो लोग क्या करते हैं चत्राई करते हैं कि कुछ हुँ तो हाथ लग जाए तो लोग करते हैं कि बजर परे तब बजड़ा होई बज़ा छीट था वैसे कई प्रांत ऐसे हैं जहां बजड़ा मुख्य फसल है लेकिन हम लोगों कि यहां ऐसी माननेता है कि जहां धान उसमें इतना पानी लगा हुआ हो यह परिष्थति अगर नहीं रह गई है किसी साल तो कहते हैं कि बजड़ा बोद बज़र पड़े तब बजड़ा हो यह बज़रा कि सलिए बोया गया परिष्थिती को बदलने के लिए नहीं उस प्राप्त परिष्थिती का सदव्योग करने के लिए तो परिष्थिती के कारण खेद मत करो तो क्या करें हमाराज चिंता तो होती है तो कहती है कि चिंता से क्या हो जी लाभ हो गए आपको चिंता तो चिंता तो चिंता से बढ़ कर है ची के बताईए की चिंता अच्छी है कि चिता अच्छी है दोनों में कौन जादे खतरनाक है विशारकों ने कहा है कि चिंता तो चिता से बढ़ कर है, घुन के समान लग जाती ये, मुर्दे को चिता जलाती ये, जिन्दे को चिंता खाती ये चिंता जिंदे को खा जाती है चिता तो मुर्दा को जलाती है लेकिन चिंता जो है ये जिंदा को खा जाती है घुन जैसे बाहर से देखने में लकडी जियों कित्यों लग रही है लेकिन भीतर भीतर घुन खा गया है तो उसको एक बार पटकिये इस विर्जावी में चाना जाती है जिसके जीवन में उसको खा जाती है इसलिए चिंता मत करो, तो क्या करो? स्री करह वाली बाबा सरकार, जिनके अश्री बात से यहां के उत्सों का इतना विश्तार हुआ है, वो कहा करते थे, उनके सामने कोई अपनी चिंता व्यक्त करने लग जाता था, तो कहते थे कि चिंता छोड़ो, चिंतन करो. चिंता छोड़ो चिंतन करो चिंता को मिटाने की अचूख दवाए भगपद चिंतन चिंतन मने भगवान की याद करो यही बात नारख बाबा कह रहे हैं बृथा खेदे से बाले अहू चिंता तुराक्थम स्रीकृष्ण चरणां भोजं स्मर स्रीक्रिष्ण भगवान के चर्णों का स्मर्ण करो स्मर्ण मने याद करो जैसे बिमार पढ़ने पर डाक्टर को याद करते हो ग्रिजुएशन के बाद जैसे नौकरी चाकरी के वांटिड कॉलम को याद करते हो जैसे इंटर्विव में समय से पहुँच जाएं चुन लिए जाएं इसके लिए गाड़ी राइट टाइम क्यों नहीं आ रही है लेट हो गई तो जैसे गाड़ी की और ताक्ते हो गाड़ी की याद करते हो इस गाड़ी को आज ही लेट होनी थी प्यास लगने पर जैसे पानी को याद करते हो भूख लगने पर जैसे भोजन को याद करते हो ऐसे ही संकट आवे उल्जन आवे तो अपना कर्तब भी पालन करते रहो लेकिन खेद करने के बजाए और चिंता करने के बजाए चिंतन करो भगवान का इधर उधर जाकर के दस जगह तुम अपना दुख रोगे उसरी रहिम जी कहते हैं कि मन में ही रखिये गोई रहिमन निजमन की व्यथा बाट न लई है कोई सुनिय ठिल लई है लोग सब दुख दर्द में कोई आपके दुख को माठ नहीं देगा तो दस जगह बीस जगह अपना दुखडा रो रो करके क्यों समय बरबाद कर रहे तो क्या करना चाहिए बोले कि मन की मन में रहनी चाहिए और कहनी हो तो केवल मन मोहन से कहनी चाहिए कहनी हो तो केवल मन मोहन से कहनी चाहिए को अब बदुन हमकेस कॉश्ण महन से को हो ब्राहु श्याम सुंधर का U अब बाबा से सुने हुए आधार पर मारजी से सुने हुए आधार हमारे सामने को या जाता है तो इसको यहीं सहलाय दिया करते हैं महराजी बड़े संकट में पढ़ा हूँ, बड़ी विपत्ती में पढ़ा हूँ, तो पूछता हूँ कि पांडव परिवार से जादे बड़ी विपत्ती में पढ़े हो क्या, पांडव को घर नहीं बचा था, पांडव के पिता जीन दिवंगत हो चुके थे पांडव, केवल क कुंती माता इन पाँच बच्चों का पालन कर रही थी जैसे तेसे उनको भी दुर्जोधन ने लाह के घर में बंद करके अग लगवा दी अगर श्री विदुर चाचा ने कृपा नहीं की होती श्री हरेनमा अगर संजय जी ने कृपा नहीं की होती तो ये पाँचों पुत्रों से हित कुंती राख की धेरी हो गई होती वहां से निकले तो जाने कहां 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 कैसे कैसे प्राण बजाए घुमते रहे उसके बाद इंदर प्रस्थ का रज्जी भी हुआ तो दुर्जोधन ने देमानी करके जुआ चलका करके और सारा रजी छेन लिया बारा बरस तक जंगल में घुम पानी के में प्राण निकल जाएगा बाद पानी ल देने गए तो एक भाई मुर्चित हो गया दूसरे भाई गये तो ब्होस हो गये पीसरे घड़े घ़्योई चोथे भाई तो ब्होस हो गये पांच में भाई जो धिष्टे जियन्त में गए यक्ष के प्रश्ण का उत्तर दिये तब स्वयम भी पानी पीने को मिला अपने भाईयों को भी जीवित करके और उनको भी पानी पिला सके उनसे जदे संकट आप पर आया हैं उनसे जदे बड़ी विपति आप पर आई है नहीं माराज अभी उत्मी बड़ी विपति तो नहीं आई है mermaid अच्छ तो ये बताईए कि आपसे जदे विपति पलिट सीना पांड़ों पर बोले हाँ का कि तो उन दिनों में विपत्ति के दिनों में पांड़ों ने क्या किया यूटूब चैनल स्री हरे नमः को लाइक, सेर, सब्सक्राइब करें धन्यवाद बोले भगवान स्री कृष्ण के चरण का सहारा पकड़े रहे बोले तो फिर तुम क्यों हाय हाय करते हो, तुम भी नहीं के चरणों का सहारा पकड़ लो, कहीं गए है थोड़े कलजुक में भी रस्खान जी को दर्शन देते हैं, रहीम जी को दर्शन देते हैं, ताज बीबी को दर्शन देते हैं नर्सी जी की उंडी चुकाते हैं, नर्सी जी के बेटे का ब्याह कराते हैं भगवान कहीं गए नहीं है नर्सी जी यही सला दे रहे हैं खेद मत करो देवी, खेद करने के बजाए स्रीकृष्प पिचरणाम भोज़स्मर दुखम गमिश्यती दुख चला जाएगा अगर दुख रहेगा भी, तो दुख तुमको रुला नहीं सकेगा तुमारे इर्दे में वेदना नहीं उत्पन कर सकेगा बल्कि उस दुख को पा करके तुम गदगद हो जाओगे इस बिपत्ति के ही दिनों में भगवान स्रिकृष्ट की कृपा का अज बिशेश अनभव हुआ पंडव परिवार को इस बात को अनभव करके माता कुंती ने भगवान से बरदान मांगा कि ए बभवा का नहीं है तो का एफ हुआ आतो इसने विपत्ति हमरा पर बराबर परल रहे काहे एफ हुआ आतो जब तक विपत्ति रही तब तक तुम सामने रह करके और अपने पीतांबर से मेरे आश्चों पहुचते थे कि एफ हुआ चिंता मत करो हम तोरह साथे बानिनू और भिपत्ति दूर हो गए राजजी मिल गया गद्धी मिल गया तुम जा रहे हो दौर का है तो बताओ समपत्ति मिली तो तुम दूर जा रहे हो अभिपत्ति मिली तो तुम सामने खड़े रह कर आशसु पोश्टे थे तुमारे अजिसन सुख से तो दुख ही अच्छा है सुख के माथे सिल पड़े कभीर जी कहते हैं सुख के माथे सिल पड़े जो नाम एरदे से जाय अरे बलिहारी उस दुख की जो पल-पल नाम रटाए तो कहते हैं नारजी सला देरे भक्ती महरानी को कि स्रीकृष्ट चरनाम भोज अ कि इसमर नगे चल्ण अंभोज मतमने कमल चरन कमल का स्मर्ण करो दुख मिश्यति दुख जाएगा एंच दूर होगा ुदूर को दुख दूर होगा दुख दूर होगा है सिरीक्त हरे नमद्लों को ज्यादे धीरज नहीं हो दुख सहने का चाहते हो कि पिझै यह तो चला या रहे भी तो हमको रुला न सके तो वो लोग एक श्रीमत भागवत का वाक्य बताता हूं और एक शायद रामरक्षा स्तोतर का श्लोक है श्लोक नोट करिए इसको याद करते रहिएगा बड़े लोग संकट से पार हो गए है श्रीमत भागवत का श्लोक है कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रनतक्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमह इस श्लोक को बार-बार कह करके प्रभु को याद करिए श्रीकृष्ण चरणाम भोजम स्मर दुख दूर होगा अगर आपके मिन में हो तो फिर दोरा लीजिए आप भी बोलिए कृष्णाय वासुदेवाय कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रनतक्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमहा और दूसरा श्लोक और फिर बोलिए आपदाम पहरतारम दातारम सर्वसंपदाम लोका भिरामं स्री रामं भोयो भोयो नमाम्य हम करिए याद नारत जी की सलाव दुख्खम गमिश्यती दुख जाएगा दुखदूर होगा और जिसको संस्कृत का श्लोक बोलना नहीं आता है वो हिंदी की चौपाई बोलें की दीन दयाल बीरत संभारी दीन दयाल बीरत संभारी अरहुनाथ ममसंग कट भारी दीन दयाल है दीन पर दयाल ब्या करने वाले दीन दयाल बीरत संभारी अपने बिरत को संभारी अपने बीरत को संभालो आपका सुज़श आपकी ख्याति है हरवनात्मम संकट भारी मेरे भारी संकट को हरव हरण करो यह नर्द वावसला दे रहे हैं कि स्रीकृष्पिच्रना भोजन स्मर्दुखम को मिश्टि फिर अगले श्लोक में कहते हैं कि द्रौपदी च परित्राता येन कवरव कश्मलात द्रौपदी को जिनों ने परित्राण दिया परित्राण मने सब तरप से छुटकारा दिलाया दुखों से द्रवपदी चपरित्रा था कवरों के चंगल में फसी हुई बेचारी द्रवपदी जिसका चीरहन करने के लिए दुस्षासन जैसा दुर्जन सुना जाता है कि दुस्षासन की भुजाओं में दस हजार हाथी का बल था दस जार हाथी आजकल शक्ति होर्स पावर में ना पी जाती है न पहले शक्ति का बड़ा विकास था हर्स पावर में नहीं इलिफेंट पावर में ना पी जाती थी दस जार हाथी का बल दस जार होर्स पावर नहीं दस हजार एलिफेंट पावर था दुस्षासन की भुजाओं में और उन्हीं भुजाओं से द्रोपदी को नंगी करने के लिए भरी सभा में सारी खीच रहा था एक मोटे रस्षे को पकड़ करके एक तरफ दस हजार हाथी खीच रहे हों पूरी ताकत लगा के और दूसरी तरफ उसी रस्षे के छोर को दुस्षासन पकड़ के खीचता तो दस हजार हाथियों को घशिट लेता था इतनी ताकत थी और उसी हाथ से वो अभागा दुर्जन द्रोपदी को नंगी करने के लिए भरी सभा में और चीर खीच रहा था सारी खीच रहा था लेकिन कहने वालों ने कहा कहा कर बैरी प्रबल कितना भी प्रबल बैरी क्या कर लेगा कहा कर बैरी प्रबल जो साय जदुवीर अगवान अगर मदद करने को त्यार है तो दस हजार गजबल घटयों पर घटयों न दस गजचीर द्रौपदी के दस गजच की सारी का अंत नहीं आया और दस हजार हाथी का बल यूं यूं करने लगा दुशा सुन पसीने पसीने हो गया लगा कि ब्लड प्रेसर लो हो गया लगा कि गिर पड़ेगा मर जाएगा दस हजार गजबल घटयों घटयों और दस गजचीर इद्रौपदी ने पुकारा कि नहीं आप सच्चे मन से एक बर पुकार करके देखो क्यों ये कहते हो भगवान आते नहीं सच्चे मन से उन्हें तुम बुलाते नहीं क्यों ये कहते हो लगवान आते नहीं सच्च मन से उन्हें तुम बुलाते नहीं क्यों ये कहते हो लगवान आते नहीं द्रौपदी की तरह तुम बुलाते नहीं क्यों ये कहते हो कुछ भोग खाते नहीं द्रौपदी की तरह तुम खिलाते नहीं दिलनी की दर तुम खिलाते नहीं जिसक दिन हमारी अंतरात्म जिवा से बोलते हैं जादे ताकत लगाते तो कंठ से बोलते हैं लेकिन जिस दिन अंतरात्मा से बोलेंगे उस दिन अवस्य सुनवाई होगी, अवस्य सुनवाई होगी, अवस्य सुनवाई होगी स्री करव यहरी बाबा सरकार कहा करते खुदा मंजूर करता है खुदा मंजूर करता है दुआ जब दिल से होती है जब दिल से आवाज निकलती है चाहे तो दुआ हो चाहे फर्याद हो खुदा मंजूर करता है दुआ जब दिल से होती है मगर मुश्किल तो यह है कि बात यह मुश्किल से होती है हिर्दे से आवाज निकलना कठिन है लेकिन मुश्किल है हिर्दे से आवाज निकलना लेकिन मुश्किल भी आसान हो जाता है जब प्राणी ऐसी मुश्किल में पड़ जाए कि कहीं से कोई सारा नहीं मदद नहीं तो सुनेरी मैंने निरबल के बल्राइ जब लग गज अपनों बलबर्थों में चुसरों नहीं काम और निर्बल होए बलराम पुकारो निर्बल होए बलराम पुकारो भाए आधे नाम सुनेरी में निर्बल के बलराम पुकारो भाए आधे नाम यूटूब चैनल स्रीहरे नमः को लाइक, सेर, सब्सक्राइब करें धन्यवाद सुनेरी में निर्बल के बलराम दुर्पद सुता दुर्बल भैता दिन तजियाए निजधाम दुच्ता सिंदी की भुजा तकित बहें उसाजरी की भुजा तकित बहें सुनेरी में निर्बल के बलराम सुनेरी में निर्बल के बलराम अप बल तब बल और बाहु बल चोटो बल है दाम सुनेरी की सुर कृपाते सब बल सुने की सुर कृपाते सब बल हारे को हरी नाम सुनेरी में निर्बल के बलराम हारे को हरी नाम सुनेरी में निर्बल के बलराम संकट आवे तो कही इधर भागो दोलो मत केवल प्रहु को याद करो प्रहु को पुकारो इनार्द वावा की सलाह है भक्ति महारानी के माध्यम से हम लोगों को ही सलाह दे रहे हैं स्रीकृष्प चरनां भोजस्मर्दुख्मगमिश्यती दुरोपदी चाप परित्राता जेन कोरो कैसमलात कोरों के द्वारा धाये जाने वाले विपत्ती के समय में जिस भगवान स्रिक्रिष्ण ने द्रोपदी की रक्षा की थी और पालिता गोप सुन्दर है ब्रज के गोपियों की जिन्होंने रक्षा की पालन किया गोवर्दान उठा करके प्राण बचा सहक्रिष्णा वो क्रिष्णा क्वापी नोगता कहीं गए नहीं है कोई गए नहीं हैं आज भी हैं पुकार सुनते हैं पर हे भक्ति महारानी तुम तो उनकी प्राण बल्लभा हो तुम तो भक्ति प्रियात तस्य सततम प्राण तो दिका प्राण से भी अधिक प्रिय लगने वाली हो आप तया हुतस्त भगवान यात नीच ग्रेश हो पी आप किसी नीच से नीच परिवार वाले व्यक्ति के हिर्दय में बैठ जाओ और वो अगर इसारा कर दे तो उसकी कुटिया में जाने को प्रहुत तयार है भी भील जाती सबर जाती कोल भील मुन्दा वरां संथाल यह कोई बढ़ियां जाती नहीं है इन्नों का धंदा है केवल मुस मारो बिलगोह मारो सियार मारो खरगोस मारो मारो और खाओ मारो और खाओ मारो और खाओ कि केवल यही जानते हैं और उस जाती में पली हुई शबरी और उसके एरदय में सत्संग के मध्यम से भक्ती महरानी आकर के विराजमान हो गई और शबरी मिया की भक्ती किस से छिपी है कौन नहीं जानता है रिशियों की कुटिया पर नहीं गए सबरी की कुटिया पर प्रहुआ है क्यों? सबरी का हर्दय का प्रेम पुकार रहा था सबरी निहारे तेरी बात रमया प्यारे आजारे सबरी निहारे तेरी बात रमया प्यारे आजारे सबरी निहारे तेरी बात रमया प्यारे आजारे, सब दिन हारे तेरी बात रमया प्यारे आजारे, कही गए गुरुजी प्रभु कुटिया में आई हैं, जनम जनम की जरनी जुड़ी हैं, तब ही से लगी रही चाट दर से दिखला जारे, सबरी निहारे तेरी बात रमया प्यारे आजारे, सबरी निहारे तेरी बात रमया प्यारे आजारे, दगर वारू तेरी बात निहारू तनमन प्राण चर्णन परवारू कनमन प्राण चर्णन परवारू दुनिया से दुनिया से बनवा उचाओ प्रीति सरसा जारे शबरी में हारे तेरी बात निहारू तोड़ी तोड़ी मीठे मीठे बन फल लाई भिलनी की कुटिया में आओ रगुराई पंपा सरोवर के घात मधूर फल खा जारे पंपा सरोवर के घात मधूर फल खा जारे शबरी में हारे तेरी बात रमया प्यारे आजारे शपरी दीहाले स्टेडिवा रमया प्याडे आजारे ये नारत ब्वाबा बोल रहे है देवी त्वं तुभक्ति प्रय मिलत भूम् केक्टा है ढेतल घुर्लिक्रिष्नस स्थे रामस स्झय नारायन स्थे प्रभू की कि प्रिया आप लड़ए प्रानवालवाब हell और कितनी प्रान प्रिया हो बोले प्रान तो धिकाल प्रान से भी ज़्यादे प्यारी लगती हो अप और आप ही का प्रभाव है कि त्वया होता है त्वया आओ तो तुम किसी मुसहरिन के घर में बैट के हर्दय में और वहां से इसारा करों की प्रभू बड़ी प्रेमी है आओ जरा है इसकी कुटिया पर तो राम जी अजुद्या छोड़कर उसके कुटिया में जाने को तयान है और क्या विशेस्था थी सबरी में यही बगती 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 तिया हुतस्त्वरगवान या दिनी चिग्र इस्ट बी ये भक्ति माननी सत्युग में то जोग और ध्यान की विसेश्चता रही होगी त्रेता में यग्य ज्ञान बहिग की विसेश्चता रही होगी ये भुववन्धन से शुराने वाले होते होंगे लेकिन कलव तू केवला भक्ति ही कलव तू केवला भक्ति ही कलव तू केवला भक्ति ही ब्रह्म साजुज्यकार नहीं कलजुग में केवल भक्ति ही की जा सकती है और ये भवबंधन से छुडामने में समर्थ भी भवबंधन से छुडा सकती है परमात्मा से की प्राप्ति करा सकती है इतिनी चिद रूप सद रूप आम तौआम ससर जह यही विचार करके प्रभू ने आपको प्रगट किया है आपको भगवान में प्रगट किया है कैसी है आप बोले परमानंद चिन मुर्ति है परमानंद मैं हो और प्राक्रतिक शरीर वाली नहीं हो हमको तो आश्र लग रहा है कि आपको दुख आया कैसे आपके पास तो दुख आना नहीं चाहिए सुर्ज नाराण कहें कि भाई क्या करूं मैं तो अंदकार से बहुत परेशान है अगनी देव कहें कि अरे भाई यह मुझे ठंड़क बहुत सता रही है यह सम्मानने की बात नहीं है तो परमानंद चिन मुर्ति हो करके और भर्गती को कस्ट है कस्ट वस्ट महीं है तो नाटक कर रही है क्यों कर रही है भगवान की प्रेरना है कि थोड़ी देर के लिए ऐसा नाटक करो कोई साधक सोच सकते हैं जो भक्ती स्वयम कस्ट में हैं जो ग्यान वेरागी स्वयम जरजर और बुढ़े और बेहोस पड़े हैं उन ग्यान वेरागी और भक्ती का साहरा लेकर कि हमारा उत्थान कैसे होगा हमारा दुख कैसे दूर होगा इसका उत्तर गुरुजी दिया करते थे पुजी चर्ण स्री धक्तमाली जिमारत ये बिमार उमर नहीं है बेहुस नहीं है जान बुझ करके नाटक कर रहे हैं किस लिए एक खास उद्दिश से इस पर एक द्रिश्टांत दोंगा तब बात समझ में आएगी आप लोगोंने सुना होगा कि एक बार अर्जुन भीमसेन भीमसेन को अपने बल का बड़ा अभिमान हो गया मेरे समान बलवान कौन बड़े-बड़े हाथियों को उठा कर प्षेक देता हूँ असमान में तो हनवान जी ने सोचा कि भीमसेन मेरा छोटा भीया है क्योंकि ये भी पौवन पुत्र और मैं भी पौवन पुत्र मैं तृता का पौवन पुत्र और ये द्वापर का पौवन पुत्र एक जो छोटा है में लेकिन पौवन पुत्र होने के ना ते तो मेरा भाई है इसके मन में हो गया बल का अभिमान और अभिमान तो ले जाता है नरक में तो मेरे रहते मेरा छोटा भाई नरक में चला जाए तो मेरी भी सिकायत हो जाए का हनमान तुमारा छोटा भाई नरक में चला गया और तुम ताकते रहे तुमने बचाया नहीं समालना चाहिए था इसलिए अपनी जिम्मेवारी समझ करके बड़े भाई हनुमान जी ने पहुन पुत्र होने के नाते अपने छोटे भाई पहुन पुत्र भीम सेन को नरक से बचाने के लिए अभिमान दूर करना चाहा अभिमान बहुत बुरी चीज है अभिमान से बचाने के लिए हनुमान जी ने क्या किया कि एक विर भीम सेन कहीं जा रहे थे रास्ते में हनुमान जी पढ़ गए एक वो बुढ़वार भीमार बंदर बन करके ये कथा आप लोगोने सुनी भी होगी और साथ सिरियल में देखा भी होगा हनुमान जी बुढ़वा और रोगी बंदर बन के भीम सेन के रास्ते में पढ़ गए रस्ते बंद तब भीम सेन कहा है ए बंदर हट जा आग यहां से नहीं हिले का की बागता है की नहीं तो हनुमान जी बोले मेहिया बुढ़ा हूँ बिमार पड़ गया हूँ मुझसे हिला नहीं जाता है तुम पहलवान हो मुझे एक और करके लांग करके चले जाओ पहले तो प्रस्ताव किया की लांग के चले जाओ कि भीम सेन बोले कि नहीं किसी सजीव प्राणी को लांगने में दोस होता है क्योंकि उसके भीतर भी भगवान का निवास है तब हरुमान जी बोले कि जब इतना धर्म विचार रखते हो तो तुम मुझे एक और कर दो किनारे करके रास्ता निकाल लो और चले जाओ बगल से भिम सेन ने का कि हाँ ये ठीक है एक और कर दूँगा रास्ता निकाल के चला जाओंगा तब सोचा कि बंदर है बुढ़ा है बिमार है तो हाथ से क्यों चूँए तो अपनी गदा की नोक से जैसे आप सडक पर पड़े हुए गंदे चिर्कुट को अपनी छड़ी से चाहे चाता की नोक से चाते किनारे कर दे ऐसे हैं भिम सेन ने सोचा कि गदा की नोक से किनारे कर दूँ गदा की नोक से उस बंदर को क्या किनारे करेंगे उसकी पूछ भी नहीं हिली भिम को आस्चर्ज हुआ कि है आज मेरी गदा की नो का प्रयोग हुआ मेरी ताकत का प्रयोग हुआ और इस बंदर की पोच भी नहीं यह लिए यह क्या बात है तो गदा को किनारे रख दिये और पूछ पकड़ करके सोचा कि घसीट के किनारे कर दूँ घसीट के किनारे क्या करेंगे पसी में पसी में हो बंदर को किनारे क्या कर सकेंगे बंदर की पूछ भी नहीं हिले डिगई न शम्भुसरासन कैसे कामी वचन सती मन जैसे अब भीम सेन का माता ठनका अरे हम जो कहा यह कप ही नहीं होई यह बंदर नहीं मालू होता है तो बंदर के रूप में कोई देव देवता मालू होता है तब भीम सेन हाथ जोड़कर हार करके हाथ जोड़कर कड़े हो गए मैं आपको प्रणाम करता हूँ आप कोई बंदर नहीं मालू होते हैं क्यों बंदर होते हैं तो उठा करके मैं फेक देता कितनी दूर लेकिन आपकी पूछ भी नहीं हिली इसलिए मालूम होता है कि आप बानर नहीं है बानर का रूप धर के कोई देवता यहां आए हुए है आप बानर के रूप में कोई देवता है मैं आपकी शरण हूँ आप अपने असली रूप को दिखाईए अपने रूप में प्रगट होगे आप तो कभी बुड़े नहीं होते हो अजर अमर गुन निदिस्ट हो काबरदार मिला है और आप कभी बिमार नहीं पढ़ते हो आपको याद करने वाले यूटूब चैनल स्रीहरे नमः को लाइक, सेर, सब्सक्राइब करें धन्यवाद आप बुड़े और बिमार के रुप में यहां कैसे बोले कि न मैं बुड़ा होता हूँ न बिमार पढ़ता हूँ लेकिन थोड़ी देर के लिए तेरे बल के अभिमार को दूर करने के लिए मैं ने बुड़े और बिमार बंदर का नाटक किया था बात समझ में आई ना हनमान जी बुड़े नहीं होते हैं बिमार नहीं पढ़ते हैं लेकिन अपने छोटे भाई भीम से इनके बलके अभिमान को दूर करने के लिए अभिमान को दूर क्यों करना वोले नरक में न चला जाया अभिमान करके अभिमान नरक में ले जाता है संसरत मूल सूल प्रदनाना सकल सोक दायक अभिमाना तो अभिमान से बचाने के लिए नरक से बचाने के लिए अभिमान दूर करो और अभिमान दूर करने के लिए थोड़ी देर के लिए मैं बुढ़ा और रोगी बंदर बन करके तेरे सामने ख़़ा था हो गया नबल का अभिमान दूर क्या कर सके नेरी पूछ तक नहीं हिला सके भी या बड़ी कृपा कि आपने जो मुझे अभिमान से बचा लिया अंदर एक से बचा लिया तब हनमान जी बोले कि और कुछ चाहता है तो बता क्या चाहता है तो भीमसें बोले कि हुमने सुना है कि आप जब समर्भायं कर समर्भायं कर अतिबलवीरा वाला रूप देखना चाहता हूं तो बोले कि उस रूप देख सकोगे अब दिखा दू तो सह सकोगे नहीं हाट फिल ना कर जाए का जी एक बार दिखा दीजिए तो हनमान जी ने दिखाया सुनिका फिप्रगट कीन निज देहा हो कनक भूधराकार सरीरा लगा कि बंदर नहीं हो सोने का पहार खड़ा हो कनक भूधराकार सरीरा समर्भायं कर अतिबलवीरा मैया अन्यनी के लाल हनुमान हो मैया अन्यनी के लाल हनुमान हो लंबा पत है केवल दूगो कड़ी इस प्रसंग की गालेता हो बर्बस बिमार बूर बानर के भेश धरी बर्बस बिमार बूर बानर के भेश धरी बिमार बूर बानर के भेश धरी बिमार बूर बानर के भेश धरी बिम के भेश धर लाया भी मान हो बिम तान्यार भीम पहले भेश धरी भीमता निहार भीम भाईले भाईवीत तब कैला प्रबोत देखे ज्यान हो मैया अंजनी देखे ज्यान हो जैसे भीम सेन को नरक से बचाने के लिए अभिमान दूर करने के लिए हनमान जी जान बूज कर थोड़ी देर के लिए गुड़े और बिमार बानर का रूप धर लिये थे ऐसे ही नारद बाबा स्रीमत भागवत की महिमा के अच्छे जानकार और उपदेशक हो करके भी स्रीमत भागवत की महिमा को भूल गए इसलिए इनके दिल दिमाग में स्रीमत भागवत की महिमा को तरो ताजा करके प्रस्तुत कराने के लिए ठाकुर जी ने भक्ती महरानी को ग्यान और बहरागवत को प्रेरित किया है कि आप इस तरह की परिस्थिती उत्पन करके और नारत जी को चक्र में डालो और वे अब उपाय खोशते फिरेंगे कि ज्ञान बहरागवत का कष्ट कैसे दूर होगा इनकी मुर्चा कैसे दूर होगी इनकी पुष्टी कैसे होगी गर-गर मेंकी पृतिष्था कैसे होगी भक्ती का खेट कैसे दूर होगा अखोशते खोशते अंत में बद्रिकास्रम में संकादिक कुमार मिलेंगे और संकादिक कुमार कारण पूछेंगे और इसके बाद ये कारण बताएंगे उसनकादिक जी कहेंगे कि घबड़ाओं नहीं उपाय पहले से मौजूद है उसको करना है कि वल्ग क्या बुले सिर्मत भागवत की कथा इतने ही के लिए ये ठाकुर जी की प्रेरना से ना टक भगवान को अवतार लेना था इसलिए अपनी माया के द्वारा रास्ते में नगर रचना करा दिया विश्व मोहिनी का स्वेंबर करा दिया और उसके बाद नारत जी को विवाह की इच्छा उत्पन कर दी और विवाह नहीं होने दिया नारजी ने स्राप दिया कि तुमको जनम लेना पड़ेगा राजकुमार बन करके और नार विरात तुम होव दुखारी प्रहुने ताली वजाई वाह इतने ही के लिए तो मैंने ये नाटक रचा था इतने ही जेलिये तो मैंने ये नाटक रचा था नहीं तो क्या जरूरत थी बिर्चेव मगमह नगरते ही शत्योजन विस्तार स्रे निवास पुरते अधिक रचना ब्रुद प्रकार ये ठाकुर की रचना है जब कोई विशिष्ट बईभव प्रगट करना होता है तो कोई न बचा लेते हैं अब नारत भाबा भक्ती की महिमा पहले गाएंगे कि तुम क्या हो अपनी महिमा को तुम भूल गई हो तुम भगवान की प्राण बल्लभा हो प्रमानंद मई हो चिनमूर्ती हो और कृष्ण बल्लभा हो श्री हरेनमा एक बार जब भगवान ने तुम्हें प्रगट किया है भक्ती महारानी आपको जब प्रगट किया तो आपने एक बार बद्ध्वाम जलिम तवया प्रिष्टम किम करो मी तिचहिकदा एक दा मने एक बार आपने भगवान के सामने हाथ जोड़कर पूछा कि कि करो मी क्या करूं मेरे लिए क्या अग्या है तो भगवान ने अग्या करी त्वाम तदा अग्या पयत कृष्णा भगवान ने आपको अग्या की इम्मत भक्तान पोशे तिचह मेरे बद्धों को पोशन दो मेरे बद्धों का पालन करो जैसे महतारी दूध पिला कर बववा को पोस्ती हैं ऐसे आप भाव में दुख्ध पिला पिला करके प्रेम में दुख्ध पिला पिला करके आप मेरे भक्तों को पालो पोसो ये भक्ती महरानी को आज्या दी है उसके बाद मद्भक्तान पोशेट जब उसके बाद आपने उस अग्या को अंगीकार किया स्विकार किया अंगी कृतन तद्वई प्रसन्व भूद्ध हरिस्त दा बगवान प्रसन्व हो गए जब कहा आपने पूछा कि क्या करू मेरे लिए क्या अग्या है और प्रहु ने कहा कि मद्भक्तान पोशेट मेरे भक्तों का पोशन करो तब आपने क्या किया जो आग्या कहदर के आग्या को सिरोधार्थ किया अंगीकार किया भगवान प्रसन्व भूद्ध भगवान बहुत प्रसन्व हुए हरिस्त दा और कहा कि इस कार्ज में भक्तों के पोशन वाले कार्ज में सहजोग करने के लिए ये लो मैं एक दासी देता हूं जो आपकी खास सेवा में रहेगी और इसके साथ और कई दासियां रहेगी जो सब तरह की सेवाएं करेंगी कौन-कौन बोले प्रमुक्स सेविका है मुक्तिम दासीं ददव तुभ्यम आपके लिए मुक्ति नाम की ए लगाने वाली चोका वर्तन करने वाली एक दाई है मुक्ति मुक्तिम दासिम ददव तुभ्यम ज्ञान वैराग्य काभिमो और ये ज्ञान और वैराग्य नामक दो पुत्र आपको प्रदान किये ये आपकी मदद किया करेंगे पोशनम स्वेन रूपेन वैकुंठे त्वम करोशिच और अपने इसी दिब चिनमई मुर्ति के द्वारा आप वैकुंठ में रहकर के ही भक्ति का निवास वैकुंठ में साखेत में गोलोक में बता चुका हूं साखेत गोलोक वैकुंठ को अलग-अलग मत समझना एक ही भगवत धाम के अलग-अलग नाम है पोशनम कि शरूप से आप वहीं से कृपा दिश्टी डाल जैसे सुरुज नारा हमसे कितना उचाएं कि बहुत उचाई पर हैं हमसे लेकिन उचाई से हम लोगों को प्रकास देते हैं पोशन देते हैं ऐसे भगवान के धाम में ही रहकर के आप भगतों को पोशन देती रहती हो और तुम्स्वेन रूपेन भैकुंठे चमकुरुष्य भूमो भक्त भी पोशाया च्छाया रूपम तयाकृतम। इस धर्ती पर भक्तों के पुशन के लिए आप अपनी एक च्छाया प्रती के रूपम। धर्ती पर भी आप विरास्ती हो। मुक्तिम ध्यानम विरक्तिम चासा कृट्वागताब होई। आप मुक्तिक और घ्यान वईराग्य को लेकर करके आप धर्ती पर आई। और स्थिति है, और महा आनंद में स्थित रही आप गल वुक्टिंट, छेम Łं प्राप्त प्राप्त में परततं हो अमें प्रेलीट आप तो इसमें मुक्ति जो है वो तो रुगिया गई छै को प्राप्त होई और क्यों बले पाखंड के संसरे से तो दा गया गता शिग्रम बैकुन ठंपुनरेवचा पुनरेवसा फिर उस मुक्ति ने कहा कि ए स्वामिनी ए मालकिनी जी मैं तो बड़ी कमजोर हो गई पता नहीं क् कल जुक के आगमन से मैं क्या करूँ तो कहा गी अब तु बैकुन ठुए चल वहीं पर तेरा इलाज होगा तो यूटूब चैनल स्रीहरे नम्ह को लाइक सेर सब्सक्राइब करें धन्यवाद